दोस्तों, ये देखिए Chandrashekhar का अभी अभी एक ट्वीट आया है जिसमें उन्होंने बहुत बड़ी जानकारी दी है। उनके ऊपर बहुत बड़ा एक हमला हुआ है, उसकी जानकारी उन्होंने इस ट्वीट पर दी है और अभी एक डेढ़ घंटा पुराना ही ये ट्वीट है। मैं आपको जानकारी देता हूँ, Chandrashekhar आजाद दिल्ली से कानपुर जा रहे थे तो उनकी ट्रेन के ऊपर पथराव हुआ। पथराव बोले तो कुछ लोगों ने उनकी ट्रेन के ऊपर पथराव किया, पत्थर फेंके और ये ट्रेन थी वंदे भारत, जो कि भारत की सबसे सुपरफास्ट, सबसे पॉश, सबसे लग्जरी ट्रेन मानी जा रही है यात्रा करने के लिए रोजमर्रा में। वो ट्रेन पर पथराव हुआ जिससे उस ट्रेन का कांच किस प्रकार से टूट गया आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हो। और इस पूरी घटना की जानकारी Chandrashekhar आजाद ने अपने ट्विटर हैंडल से सभी उनके चाहने वालों को दी है। वो क्या लिखते हैं इस पूरे मामले को लेकर, वो देखिए, वो कहते हैं, आज सुबह मैं वंदे भारत ट्रेन से कानपुर की यात्रा कर रहा था। सुबह लगभग सात बारह बजे ट्रेन में जैसे ही बुलंदशहर जिले के कमलापुर स्टेशन के पार किया, तब बाहर किसी असामाजिक तत्व ने पत्थर फेंके, जिससे मेरे दो सीट आगे बैठी यात्री के पास शीशा चकनाचूर हो गया। इस घटना से मैं हत हतप्रभ और स्तंभ रह गया। इस घटना से न केवल सरकारी संपत्ति को क्षति पहुंची, बल्कि यात्रियों की सुरक्षा पर भी सवाल खड़ा होता है। ऐसी घटनाएं निंदनीय हैं और किसी भी कीमत पर यह स्वीकार नहीं किया जा सकता। एक रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2022 में ऐसी घटनाओं का आंकड़ा 1503 तक पहुंच गया है, जिसमें रेलवे को करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ है। यह आंकड़ा सोचने को मजबूर कर देता है कि आखिर इस तरह की घटनाएं बार-बार क्यों हो रही है। ट्रेन पर पथराव न केवल संपत्ति को क्षति होती है, बल्कि यह यात्रियों के लिए जानलेवा भी साबित हो सकता है। यह समझने की आवश्यकता है कि रेलवे देश की एक अमूल्य संपत्ति है और इसका संरक्षण देश के हम सभी नागरिकों की जिम्मेदारी है। समाज में इस तरह की हरकतें न केवल असुरक्षा की भावना पैदा करती है, बल्कि हमारे देश की छवि को भी नुकसान पहुंचाती है। इस तरह की घटनाओं को रोकने के लिए केंद्रीय मंत्री, रेलवे, पुलिस और प्रशासन को सख्त कदम उठाने चाहिए। साथ ही समाज में जागरूकता भी फैलानी चाहिए। मेरा निवेदन है कि माता-पिता और स्कूल के अध्यापकों द्वारा बच्चों को इस विषय पर जागरूक करना आवश्यक है। इससे न केवल ऐसी घटनाएं कम होगी, बल्कि रेलवे यात्रियों की सुरक्षा भी सुनिश्चित होगी। हम सभी को एक जागरूक नागरिक बनना चाहिए। ये देश हमारा है और देश की संपत्ति की सुरक्षा सरकार की ही नहीं बल्कि हम सभी सबकी नैतिक जिम्मेदारी और संवैधानिक मूल्य भी है। उन्होंने रेल मंत्री और अब आ, क्या बोलते हैं, रेलवे डिपार्टमेंट को टैग करते हुए ये सब लिखा है। तो दोस्तों आप देख सकते हो सात बारह बजे जब बुलंदशहर के एक स्टेशन में पहुंचती है Chandrashekhar आजाद की वंदे भारत, भारत ट्रेन, तो कुछ लोग असामाजिक तौर पर पथराव कर देते हैं, जिससे दो सीट आगे बैठी एक यात्री के पास वो पत्थर लगते हैं, जिससे वो ट्रेन का कांच किस प्रकार से चकनाचूर हो जाता है आप देख सकते हो। और मान लीजिए ये तो वंदे भारत ट्रेन थी, जो आम ट्रेनें रहती है, अगर उसमें पथराव करेंगे जिसमें कुछ खिड़कियां खुली भी रहती है, कुछ गैप रहता है, तो उससे पत्थर इंसान को लग सकता है, किसी भी यात्री को लग सकता है और वो लहूलुहान हो सकता है, यहाँ तक कि उसको इमरजेंसी में भर्ती भी करना पड़ सकता है। तो आप बताइए इस प्रकार के लोगों को किस प्रकार की सजा देनी चाहिए और Chandrashekhar के ट्रेन, जो Chandrashekhar जा रही, जिस ट्रेन में वो जा रहे थे उसी ट्रेन में हमला होना कहीं ये कुछ और तो नहीं है? कमेंट करिएगा।